बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का श्टड़ी वीदिस्वाती यूटीब चैनल पर दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बीड फर्स्ट समेस्टर CSJMU University of Kanpur से तो बीड फर्स्ट समेस्टर में एक कंपलसरी पेपर है Philosophical Perspective of Education तो आप सभी को पता है इसका पेपर आज है तो यहाँ पर हम यह last unit जो है important question एक नजर में देख लेंगे चुकि हम previous वीडियो में unit first, second और third को लेकर के बात कर चुके थे इन सब ही से जो बहुत important question है लगू और देरगुतरी question उनके answer के साथ उनको हम cover कर चुके थे और यहाँ पर आज के अपने इस वीडियो में अगर हम बात करें तो unit fourth के जो last part के important question है ज्यादा नहीं चुकि time कम बचा है तो थोड़े ही important question देख लेते हैं last unit तो चले दोस्तो टाइम वेश्ट ना करते हुए हम unit fourth से भारती सचिक विचारक महत्मा गांधी रविनाठाय गोर किज्जु भाई स्वामी वेकानन्द एवं कृष्ण मूर्ती इनसे सम्मनित और पाश्यात सचिक विचारक प्लेटो रूसो पोलो फेरो एवं जॉन डीवी से कुछ important लगू और दीर की प्रशनों को देख लेंगे तो यहां पर प्रिविएस वीडियो में इस प्रिविएस पेपर के बारे में बात की थी कि किस तरह से MCQ बेच्ट पेपर हुआ था लेकिन यहां पर इस बार आपका subjective paper होगा तो दोस्तों subjective paper में आपके लगू और देख की प्रशनों को ही रखा गया है टोटल पेपर की बात करें तो 75 marks का आपका पूरा पेपर रहेगा यहां पर आप देख पार है 2008 और 2018 इन दोनों में यहां से काफी question बने थे और भी अभी इम देख लेंगे तो लगुत री प्रशन यह सारे दिये हुए हैं चुकि हमें important question रखना है तो महत्मा गांधी के साची महत्मा गांधी से संबनित कोई भी question आए ठीक है उनकी सिक्षा दर्शन आए उनका पाठिक्रम या सिक्षरवीदी से संबनित प्रशन बने या गांधी जी के इसा सिक्षा का स्थान क्या है ठीक है इसे समनित कोई प्रशन बने तो यहां पर जो आंसर बताई जा रहे है आप बिलकुल पत wspól के उनका आनसर में दे सकते हैं चुकिчи विचारक थे बुनियारी सिक्षा प्रणाली उनके से अच्छी विचारकों का एक विवहारी करूब है तो यह है गांधी जी का शिक्षा दर्शन आगे दिया है सिक्षा दर्शन के आधार बूर्ष इधान्त तो यहां पर पहला है संपूर देश में साथ से सवधा जैसे आप है कि सिक्षा का माध्यम मात्र भाषा यानि मदटंग होना चाहिए सिक्षा व्रेद्यहर्थिव में समस्त मानुवी गुलों का विकास करें सिक्षा द्वारा बालकों को बेरोजगारी से एक प्रकार की स्वक्षा दिनी चाहिए सिक्षा को सिक्षा को बालक की शरीर, मस्ति question sorry next point की बात करें तो सिक्षा का अर्थ सिक्षा का अर्थ मैंने कई बार बताया है तो यहां पर गांधी जी के शब्दों में देख लेते हैं बालक और मनुशी के सरीर मस्तिश्क और आत्मा पाया जाने वले सवत्तम गुड़ो का चहूर मुखी विकास जो है सिक्षा का अर्थ प्रकट करता है गांधी जी के निसार सिक्षा के उद्देश क्या है तो यहां पर गांधी जी ने बताया है क कि दो भागों में इसको बाठ दिया है ततकालिक उद्देश और अंतिम उद्देश ततकालिक में कई सारी पॉइंट है बालक का चारित्रिक निर्मार संस्क्रतिक व्यक्तित उच्च जीवन और जीविको पारजन इनसे समांधी जहां ततकालिक उद्देश बता दिए हैं वहीं आगर अंतिम उद्देश बताएं तो शिक्षा का अंतिम उद्देश जो है वास्त विक्ता कानभव इश्वर और आत्मन्भूति का ग्यान तो यह हैं सिक्षा के उद्देश गांधी जी के passar पाठिकरम की बात करी तो इन्होंने बुनियादी सिक्षा जैसा कि बुनियादी तालीम के अंतरगत आधार भूस शिल्प जैसे कताई बुनाई कृषी काष्ट कला ठीक है चर्मकार मिट्टी का काम ये मात्रभाशा गडित मात्रभाशा को इन्होंने प्रमुकता दी अपने पाठिक्रम में गडित को महत्ता दी है सामान ने विज्ञान में जी विज्ञान मनस्पति शारीरी विज्ञान सायन प्रकृति नक्षत्र विज्ञान ग्रह ये सभी को कला में ड्राइंग एवं संगीत को पाठिक्रम में शामिल किया है तो ध्यान रखेगा पाठिक्रम पूर सकता है आपसे लगुप्रश्ण की अंतरगत आगी हिंदी दि जी दियां कौन कौन जी गान्दी जी ने बताई ए तो करके सीखना ठिक्यान बहुत होड़ा सीखना सीखने की प्रकृत्र समन wal !! दि उस यह श् Carne परते हैं की अधरँ सी न मद ante महीं के चमरें तो भीकोर करे jest सहीशुड ग्यान का भंडार हैं धहरिवान होना चाहिए ठीक है ये सिक्षक का स्थान है सिक्षक दर्शन का मुल्यांकन ये इतना इंपोंटन नहीं फिर भी आप इस पर एग नजार डाल सकते हैं कि गांधी जी के दर्शन सिक्षक दर्शन का धार आदाश्वद है तथा प्रकृति वाद ये प्रियोजन वाद मातरुस के सहाय के रूब में हैं गांधी जी का सिक्षक दर्शन बाला की प्रकृति को विशेश महतों देता है इस लेवा प्रकृति वादी है और क्योंकि ये दर्शन बाला को उसकी हाट देता है सिक्षा दर्शन मुल्यांकन की अंतरगत तो यह बस इतना काफी है पिससे जादा कुछ इसमें खास नहीं दिया है ठीक है फिर भी आप चाहें तो एक नज़र इस पर डाल सकते हैं चली बढ़ते हैं अगले की तरफ जुकी है गांधी जी के सिक्षा दर्शन तरह सिक्षा के अवधार्णा की विचार को को इसपश्ट कीजिए और एक सक्षी सिध्धान वर्तमान भारत की प्रमुख समस्याओं का समाधन कहां तक कर सकते हैं तो इस क्वेशन का अंसर भी देख लेते हैं चुकि इंप् रॉकुल ऐसे ही देंगे उनके सेचिक सिध्धान वर्तमान भारत की प्रमुख समस्याओं का समाधन कहां तक कर सकते हैं तो गांधी जी के कॉंसेप्ट यनी समप्रत्य कि अगर हम बात करें तो दिया है गांधी जी में केवा साक्षर्ट ना तो सिक्षा का अंत है और ना प आत्मा का योग मानते हैं सिक्षा को इनका स्पष्ट मत्था कि सिक्षा को मनुशी के सरीर मन रदय और आत्मा का विकास करना चाहिए काफी सारी जो है इन्होंने परिभाशाओं के माध्यम सुझे है अपनी कॉंसेप्ट को बताया हुआ है तो यहां पर परिभाशा है आप ड देख लिजेगा गानी जी के सचिक सिधानतों के वर्तमान भात में उप्योगता तो भारतिक परिस्तिती के लिए उप्योगी है बालकों का सर्वांगेर विकास करने के लिए उप्योगी है अच्छी नागरिकता का विकास करने के लिए उप्योगी सर्वोदय की भामना का प्रशन कुछ इस तरह से पूछेगा बुनियादी सिक्षा क्या है या बुनियादी सिक्षा किसके द्वारा दी गई या नगी तालिम किसके द्वारा लागो की गई या फिर बेसिक शिक्षा के जना कौन माने जाते हैं तो यहां पर अगर हम बात करें भारत में 1935 का अधिनियाम पारित वाजिस में भारत सरकार दिनियाम 1935 के नाम से हम जानते हैं इसके परणाम सरुसन 1937 में भारत में द्वायद शाषन प्रणाली की समाप्ति की गई ठीक है और यहीं से जो है गांधी जी ने नीशा नीटी को भी स्थान दिया ए है इसके साथ ही नीश्वूल की ओर अनिवांड सिक्षा के वस्ता कर नी थी इसके लिए उन्होंगे धनी के वस्ता भी की तो यह जो अगर बुनियारी सिक्षा के उदेशों की बात करें चे से 14 वर्ष आई वर के बच्चों को नेशूल को सिक्षा दी जाएगी ऐसा माना गया लेकिन बेसिक सिक्षा का कालखंड साथ वर्षों का होगा ठीक है यहीं साथ से 14 वर्ष शिक्षा हिंदी माध्यम से प्रदान की जा विद्यार्थी शिल्प के वैग्यारे तता समाजी देश्टी कोड को 11 जान जाएं ठीक है यह हो गया इंपोर्टन फिर है बुनियारी सिक्षा का वर्तमान सिक्षा के संदर में महत्व बताईए तो इसके काफी सारी पॉइंट है इन पॉइंटों को हम जल्दी से देख ले पॉड़ी आर्थिक देश्टी से कर लेंगे क्योंने सिल्प कला हस्त कला यह सब दी जाएगी मनुव एग्यानिक्ता इसमें कहा गया है कि रचनात्मा प्रवत्ती और जंजार प्रवत्ती इनको संतुष्ट करेगा कारी का महत्व जिससे अमीर गरीव का भेदभाव दूर ह हो जाएगा ठीक पॉइंट के अंतरगत है तो यह हो गए चार पॉइंट महत्व के अंतरगत अपने हिसाब से भी बना के लिख सकते हैं फिर अगला है थ्री नंबर का क्वेशन की बुनियादी सिक्षा महत्मा गांधी की महनतम देन है समिक्षा कीजिए 2011 पूछा गया बेस कर्म को सरкив से प्रात्मिक्ता दे गई है इसको तो आप अपने हिसाब से बना के लिख सकते हैं बाल मों ठाल इन वन सह और विद्याला में समान थरी है канал यह थो और समाजिक्त इन साभी पॉइंटों को इंक्लूट किया जा सकता है अगर हम बेसिक सिक्षा के गुड़ों की बात करें ठीक है और आवशक्ता की भी बात करें आगे कई सारे पॉइंट है सारी श्रम के प्रतिसा का रात्माक दस्टिक वोड ग्यान कि अखंडता स्वतंत्र वाता वरड़ी सारे पॉइंट आजाते हैं बेसिक सिक्षा के गुड़ों के अंतरगत फिर अगला पॉइंट है कि गांधी जी की सिक्षा की परिभाशा दीजिए तो दो तीन परिभाशा आप पढ़ लीजेगा जो सुरुवास से भी हम देखते हैं इसमें कोई खास क्वेशन नहीं पूछा है ठीक है मैंने सुरुवात में बताया कि आप गांधी जी की दो तीन परिभाशा जो बहुत कभी कभी यूपी टेट में पूछ लेता तो वही आप याद कर लीजी उनको ध्यान में रखी और उसी को आप लिखिएगा यहाँ पर सिक्षा प्रदान के जाने के समनु गांधी का विचार था है हैंड हार्ट हैड ठीक हर्था सिक्षा के द्वारा बाला का सारीरिक व्यवसाइक और अध्यात्मिक और मांसिव विकास किया जाना उसके बाद चलिए हम आते हैं रविन्ना टाइगोर से संबनित प्रश्णों परदीर के लगु जो भी पूछे इसमें से उनको देखते हैं कि टाइगोर के सिक्षा दर्शन का मुल्यांकन कीजिए तता सिक्षा के उद्देश सिक्षण पद्दती पाठिक्रा में सिक्षा की स्थान के संबनित के विचार को सपष्ट कीजिए ठीक है पहला क्वेशन हो गया आगे ठीक है रविन्ना टाइगोर का इस संबन्दित ज्यादा प्रश्ण नहीं पूछा चुकि मैंने इसको लिख दिया है यह आप स्किप कर सकते हैं इससे संबन्दित मैंने देखा है कि ज्यादा क्वेशन पूछे नहीं गया है तो स्किप करिए हम बढ़ते हैं स्वामी विएकानन बहुत इंपॉटन्ट प्रश्ण द्वजा सोला पांच और अदर में भी पूछा गया यानि अठारा और सोला में तो हम चलिए देखें इंपॉर्टन कोशन देखते हैं स्वामी विएकानन आप सभी जानते हैं इनको स्वामी विएकानन भातवश के अमत सपूतों में से एक हैं उनकी अध्यात्म रूब में इनके विचारित पुस्तकों में पढ़े जा सकते हैं तो अगर हम बात करें स्वामी विएकानन की तो इनके शिक्षा दाशन में इन्होंने रामकृश्मिशन के जन कल्याण कारियों के रूब में अपनी चीजे रखी स्वामी जी ने अपने देश्वास्य के पॉइंट है το इसके बाद अग्ला अगला पॉइंट है कि इनके अनिसार जृण के दौ रूप है वस्तों जगतवा ज्यान और आत्माटत्व्या घ्यान स्वामी जी जो है मानो मात्र की सेवा को बड़ा धर्मानते थे उनके इंसान मनुशी जीवन का अन्ति मुदेश आत्म अन्भूती इश्चर की प्राप्ति और मुक्ष की प्राप्ति है इसी तरह से अन्य पॉइंट भी है इन पर आप बल दीजेगा इन्हीं आप पढ़ लिजेगा चलि बढ़ते हैं कुछ और चीजों पर ठीक है इस सारे पॉइंट है इनके सिक्षा दर्शन को भी एक नजर में देख लेंगे अगर हम सिक्षा दर्शन की बात करें तो स्वामी वियएका नन जी में काले दोर पर प्रिषले ततकाली अंग्रेजी सिक्षा पदेती को सही नहीं मानते थे यूकि सिक्षा कवदेश मात्र बाबु की संख्या बढ़ाना स्वामी जी कहते हैं कि हमें उस सिक्षा के अशक्ता जिसके दर चैति का निर्मार होता है मस्तिश की सक्ति बढ़ती बुद्धी का विकास और मनुश्य अपने पैरों पर खड़ा होता है आगे कहते हैं कि तुमको कारिके सब चेत्रों में हारिक बनना पड़ेगा सिध्धानतों के धेरों में संपुर देशों का विनाश कर दिया है ये है सικά्षन दाशन स्वामी विकानंद का उसके सिख्षा दाशन के अधार वुत को सिध्धानत भी रहे हैं जिन्हों नोे पॉइंटों के मादा हमसे बताया है कि सिक्षा कैसी हो जिससे व्यक्ति का शारेरिक मानसिक और आत्मिक विकास हो सके पर पर कार की विशय रखे जाए ठीक है सिक्षा गुरु ग्रह में ही प्राप्त की जाए यह सारे पॉइंट आ जाते हैं अगर हम सिक्षा दर्शन के अधारवुद सिध्धानतों की बात करें चलिए आगे बढ़ते हैं इनके अंसार सिक्षा का अर्थ एक नजर में देख लेते हैं स्वामी विवेकानन की अगर हम बात करें बताए कि यदि सिक्षा का अर्थ सूचनाव से होता है तो पुस्त काले संसार के सरवेश्ट संथ होते तथा विशुकोष रिशी बन जाते हैं इनके अंसार सिक्षा और सन्निहित पूर्ता पर प्रकाश है जो मनुष्य में पहले स ओ difícil से हिद्ध मानन हैं तो उनके मवेश्व ही पारिभा brick अगर हम इनके पूर्वी विवेकानन के शिक्षा के अर्थ की भी स्टॉट तो उद्देश में पॉइंट को देखें हैं पहला है शारी विश्य माच॥ वाधिकर्वी, क्त। एसव Itsac視 सारी कि इंद्टर आज जाएंगे इसके बाद मानसी वबाधि का अंतरगत समाजी सेवा की भामना का विकास सब जो है लेखता हैं विश्वन्दित का अभिकाज से सारे पॉइंट हैं देखी तो इन पॉइंटों के अंतरगात आप लिख सकते हैं थोड़े पता होने चाहिए नेक्स इंपोर्टन क्वेस्चन देख लेते हैं इस्तिरी सिक्षा के संबन में वेकानन की युगदान की बात कही गई तब वे बताएंगी कि उनके लिए कौन से सुधारक अवश्यक हैं उनके मामलों में बोनने वाले तुम कौन होते यह चीज उन्हेंने इस्तिरी सिक्षा के संबन में बताई थी तो इसको एक नजर में आप पढ़ लीजेगा नेक्स देखते हैं कौन से इंपोर्टन हो सकता है अगला इंपोर्टन कोशन है कि स्वामी विवेका नंद का मानो निर्मारी सिक्षा क्या है ठीक है वही साही चीजे जन सिक्षा मानो निर्मारी सिक्षा वही साही चीजे आ जाती है तो इन्हें आप थोड़ा सपर लेजेगा टाइम कम बचा है क्वेशन देखते हैं आग और ये क्रिश्यन मूर्ति के स्यंची विचारक की वर्तमान समय में प्रसांगडिक्ता पर निबंद लिखे। देखे क्रिश्यन मूर्ति पर कुछ भी आए तो आपको इन में से ही अंसर देना है अलक इंद की दो लाइए करने की जरूरत नहीं है उनका कहना है कि आज विश में जिस प्रकार सिक्षक शालाओं की संख्या तेजी से बढ़ रही उसी प्रकार में छात्रों की संख्या भी तीवरुद्धी हो रही है लाखों की संख्यम किताबों का प्रकाशन हो रहा है ये सारी चीजे जो है सची विचारों में बात कही गई है तो यहाँ पर तो थोड़ा सा कॉंसेप दे दिया है ठीक है हम अर्थ देख लेते हैं तो कृष्व मूर्ति के नुसा सिक्षा सिखने की कला से सम्मनित है शिक्षा का वास्विक अर्थ धर्म के वास्विक रूप को समझना है शिक्षा कैसी है ऐसी हो जो आत्म बोध करा है शिक्षा का ताथ पर मन को परमपराओं के बोसने मुक्त करना है शिक्षा का ताथ पर सत्त की खोज शिक्षा का तात्र परिकार करने के शमता का विकास, कार को मन लगा करने, यह सब हो गया क्रिशन मूर्ति के सिक्षा के अर्थ, ठीक है, तो यह आप पड़ लीजिएगा, इसको भी लिख सकते हैं, सिक्षा के उद्देशे की बात करें, तो इन्होंने उद्देशे, जो है, य इस तरह तो व्याख्या कीजिए, प्लेटो के सिक्षा दर्शन, ठीक है, सिध्धान्त, सिक्षा के कार, यही सब बनते हैं अगर हम प्लेटो की बात करें, तो यहाँ पर 2018-1919 इनको पड़ लेजेगा, प्लेटो के अनुसा सिक्षा के स्तर क्या है, यह पूछ लिया है, तो उसका सिक्षा समन्दी दर्शन सभी कालो तथा देशों में प्रेणादाई हो, उसने अपने समय की युनारी सब बिता के अलोशना की और उसने मतलब प्लेटो की बात की जा रही है, कि और उसे सुधार में सिक्षा का महतु दिया, उसके सिक्षा समन्दी विचा में अतिहा प्लेटो की बात करें तो यह आदाश वादी थे ठीक है, प्लेटो समाज और व्यक्ति दोनों को महतु देते थे, यही सारी चीजे बताई गई है, आगे देखते हैं, प्लेटो की सिक्षा कुनैतिक आधार चार भागों मिलता है, योगिता, ज्यान, राजिनिति, ये सेवा ठीक है, ये पॉइंट है, जब बालक या भली प्रका नहीं जानता कि दुख सुख मित्रता और घ्रणा क्या है, तो उस समय बालकों की नए सरगी प्रतियों को अच्छी आद्टो की ओर ले जाया जा सकता है, उसे ही मैं सिक्षा मानता हूं, ऐसा कि इनों ने क्या प्लेटो करने के विवश्ता, सुरी विवश्त करता है, इसलिए लौज में प्लेटो ने लिखा है, यही साई चीजे हैं, कि शिक्षा का लक्ष, यूकों को राज नियम द्वारा उस मार की ओले जाना, जिसे वयो व्रधिज्यान और अनुभा व्रध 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 व आगे हम इंपॉर्टन कोशन देख लेते हैं, यह तो हो गया यहां पर प्लेटो के बारे में प्लेटो और सिक्षा के कारे भी कुछ इसी तरह से हैं, ठीकि अब आते हैं रूसो पर, रूसो आप सभी को बता है, प्रकृतिवादी, रूसो के अनुसार प्रकृति के निर्मा थे, वो प्रकृति की ओर ज्यादा उनका अनुसरर था, उनका मानना था मनुस्त प्रकृति की ओर है, उन्हों नारा भी दिया, प्रकृति की ओर लोटो, ठीक है, जिससे जनका कलने आड़ हो, चली आगे देख लेते हैं, रूसो का विचार था कि बाला को समाज से बहुत द सारी इनके सिध्धान्त की अलोचनाय भी थी कि ऐसे कैसे बच्चों को मनलब प्रकृति में छोड़ दें और वो चीजे स्वताही सीख जाएगा, ठीक है, तो यह था रूसो, रूसो से ज्यादा प्रश्ण नहीं बने, चली आगे बढ़ते हैं, रूसो के लगू प्रश्ण देख लेते हैं, कि लगू क्या पूछ सकता है, तो रूसो की निशेधात्मक सिक्षा की संकल्पना, निशेधात्मक सिक्षा क्या है, नकारात्मक सिक्षा की संप्रत्ते, सब रूसे से संब्दित है, यहाँ पर काफी प्रश्ण मिलें आपको, तो इसमें दिया है कि रूसो के सम्कालीन सिक्षा वस्था में बालको को लगू प्रॉड मान का सिक्षा दिने के प्रत्था थी बालको की शारीरिक मान सीक अवस्था में कम विद्याले सिक्षा को अधी महत्पूर मना यह समझा जाता माना जाता था ठीक है रूसों ने उक्त सिक्षा को निश्चात सिक्षा कहा निश्चात सिक्षा के समय रूसों को कहना है कि मैं निश्चात्मक सिक्षा उस सिक्षा को कहता हूँ जो की समय के पहले मस्तिश को विक्षित कहना चाहती है और बालकों को प्रॉड की कर्तव इसे स सम्मंदित सिक्षा देती है यह सब रूसों की नाकरात्म सिक्षा टिपड़ी वगएरा थी इसको आप पढ़िएगा रूसों की प्रमुस अच्छी विचार क्या थे कई सारे विचार थे पहला था वास्तविक ज्यान की प्राप्ति हमें प्रकृति सी होती है समाज से नहीं प अगला आ गया जॉन डियूवी से समबनित प्रश्ण जॉन डियूवी से ज़्यादा प्रश्ण नहीं बना है एक ही है देख लेते हैं लाश्ट है यह डियूवी ने अपने सिक्षा सिधानतों का अधिक व्यभारिकता प्रदान की जबकि अनिस शिक्षा सास्तित नहीं कर प्रश्ण डियूवी का सिक्षा सिधान सामाजिक और मनोवज्यानिक है वह सिक्षा की विभारिक तथा साल लोकिक सिधान देना चाहते हैं इनके अनुसार प्रतेएक व्यक्तिकोंसी उसकी रुची सभाव और योगता की अनुसार विक्सित होने का उसल मिलना चाहिए वह अब सभी को पता है कि जॉन डियूवी इनने अपनी सिक्षा त्री मुखी बताई है ठीक है टीचर इस्टुडेंट और करिकूलम इसी के अधार पाइनों ने पूरी सिक्षा को सपष्ट किया है तो इनकी त्री मुखी प्रक्रिया को आप एक्स्प्लेन कर सकते हैं इसके अ काफी है इससे अलग कुछ भी हटके नहीं आने वाला तो दोस्तों आज के अपने इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धनिवाद थैंक यू फ्रेंड्स की लिएटर्स